राम राम भाई सारा ने क्या हाल है? हरियाणा कौशल वाले उम्मीद करूँ भाई सारे ठीक होंगे। बात कराएंगे भाई हरियाणा कौशल रोजगार निगम पर जो भर्ती निकली थी पीएन की, एमटीएस की, डाटा एंट्री ऑपरेटर की, योगा सहायक की और असिस्टेंट की, तो इन सभी के बारे में ऑफर लेटर कब आओगे इसके बारे में आपको जानकारी दी जाओगी। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं भाई जो पोस्ट थी एमटीएस के लिए और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, इन दोनों के लिए जिस भी कैंडिडेट ने एक्सपीरियंस लगाया है, जिस भी कैंडिडेट ने एक्सपीरियंस लगाया है उनके एक्सपीरियंस जो है रिलेटेड डिपार्टमेंट, जिस भी डिपार्टमेंट से है वो उनका जो एक्सपीरियंस है उन डीडीओ के पास भेज दिया गया है वेरीफाई होने के लिए। और पीएन की भर्ती की बात करूं तो पीएन भर्ती के लिए जीएम से ऑफर लेटर जनरेट करने के लिए अप्रूवल मांगा गया है, उसके लिए फाइल भेज दी गई है। बात करूं ऑफर लेटर कब आने की संभावनाएं हैं तो 25 तारीख के बाद बाद जो है ऑफर लेटर पर कार्रवाई शुरू होगी, क्योंकि 25 तारीख तक सीएम खट्टर ने खुद आदेश दिए हैं कि 25 तारीख तक जो है सभी की फैमिली आईडी वेरीफाई करवाई जाए। आप सभी को पता है, आप खुद में से भी बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्होंने फैमिली आईडी लगा रखी है, अपनी फॉर्म पर रखा है और उसकी इनकम वेरीफाई नहीं है, तो इन इसी कारण से उनको जो है ऑफर लेटर जनरेट करने में दिक्कत आएगी, क्योंकि इनकम वेरीफाई इनकम वेरीफाई के बगैर जो है ऑफर लेटर जनरेट करना मुश्किल है। जिस तरह से एचएसएससी ने सीईटी के रिजल्ट के लिए जो है सीईटी का रिजल्ट प्रोविजनल दिया है, इसी तरह से फिर प्रोविजनल ज्वाइनिंग देने से अच्छा है एक बार आपकी इनकम वेरीफाई करवाई जाएगी। 25 तारीख तक जो है इनकम वेरीफाई इनकम वेरिफिकेशन का जो है काम चलेगा। और पीएन के और एमटीएस के और डीईओ के लिए जो है ऑफर लेटर आने शुरू होंगे। उसके बाद असिस्टेंट और योगा सहायक के लिए अभी कोई काम नहीं चला है, इनके लिए किसी भी प्रकार का कोई प्रोसेस शुरू नहीं किया गया है। टीजीटी पीजीटी के लिए डेट आगे बढ़ा दी गई है। दो दिसंबर को जो ऑफर लेटर शॉर्ट लिस्टेड के मैसेज आए थे उनके ऑफर लेटर जल्द बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे। बीस तारीख के तकरीबन जो है इनके ऑफर लेटर इनको टीजीटी पीजीटी वालों को देखने को मिल जाएंगे। पीएन के लिए अप्रूवल मांग लिया गया है, लेकिन एक साइड में जो है फैमिली इनकम का वेरिफिकेशन का काम चलेगा, उसके बाद ही इस साइड से तो हो जाएगा अप्रूवल जीएम की तरफ से, और इस साइड से होगा जो है आपका फैमिली इनकम वेरिफिकेशन का काम कंप्लीट। ये काम कंप्लीट होते ही जो है पीएन के ऊपर लेटर देने शुरू किए जाएंगे। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। काफ़ी समय से जो कमेंट थे पीएन के ऊपर लेटर कब आएंगे, बहुत ज़्यादा कमेंट रहते हैं इसके बारे में। व्हाट्स जो ग्रुप है अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, उसमें भी काफ़ी डिस्कशन होता है इसके बारे में। तो व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप को आप भी जरूर ज्वाइन कर लें और जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबा लें, ताकि हर हरियाणा कौशल रोजगार निगम की हर अपडेट आपको मिले। इसी के साथ थैंक यू दोस्तों।